सभी दीदी भैया को मेरा नमस्ते। आज के वीडियो में बैंक सखी से संबंधित जानकारी बताएँगे कि बैंक सखी के मानदेय में कितनी बढ़ोतरी हुई है और बैंक सखी के कार्यों को कितना बढ़ाया गया है। इस वीडियो को पूरा देखें, पूरी जानकारी बताएँगे। बैंक सखी के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। बैंक सखी को दीदी इस समय जो है तीन हजार रुपया उत्तर प्रदेश राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन के द्वारा दिया जाता है, लेकिन अब बैंक सखी का मानदेय बढ़ाया गया है। उत्तर प्रदेश राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन के तहत लखनऊ में एक बैठक की गई, जिसमें बैंक सखी के मानदेय को लेकर चर्चा किया गया और उनके मानदेय की घोषणा की गई, उनके मानदेय को बढ़ाया गया। आइए जानते हैं बैंक सखी का कितना मानदेय बढ़ा है। इस समय बैंक सखी को तो अभी तीन हजार रुपया मिल रहा है, लेकिन अब बैंक सखी के मानदेय को बढ़ाया गया है। नई पॉलिसी बन चुकी है, बहुत जल्द आ जाएगी। तो नई पॉलिसी में क्या कुछ है, कितना मानदेय बढ़ा है इनका और इनके कार्यों को भी बढ़ाया गया है, कितने दिन अब इनको बैंक में बैठना होगा, कितने दिन इनको गांव में जाना होगा, ग्राम संगठन की बैठक में जाना होगा, इन सब की जानकारी हम आपको बताते हैं। अब बैंक सखी को बैंक में चार से पाँच दिन बैठना होगा, बैंक में बैठना होगा, दो से तीन दिन फील्ड यानी ग्राम संगठन की बैठक में जाना होगा। पहले बैंक सखी क्या करती थी, फील्ड में नहीं जाती थी, बैंक में ही बैठकर रजिस्टर मेंटेन करती थी, रजिस्टर भरती थी, लेकिन अब सब कुछ ऑनलाइन हो रहा है, पहले जैसा काम अब नहीं रहा। सारा डाटा फील्ड में जाकर यानी ग्राम संगठन समूह की बैठक में जाकर भरना होगा। हमने अभी आप सबको बताया कि इस समय बैंक सखी को तीन हजार रुपया मानदेय मिल रहा है, लेकिन नई पॉलिसी में इनको अब एक हज़ार रुपया बढ़ा दिया गया है। एक हज़ार रुपया किस लिए बढ़ा दिया गया है? ये एक हज़ार रुपया बैंक सखी का यात्रा भत्ता यानी टीए है, आने जाने का किराया। ब्लॉक और गांव में ग्राम संगठन की बैठक में जो आएंगी जाएंगी, इनका एक हज़ार रुपया टीए, ये एक हज़ार रुपया नई पॉलिसी में बढ़ाया गया है। कुल बैंक सखी को चार हज़ार रुपया प्रतिमाह नई पॉलिसी में बढ़ाया गया है। नई पॉलिसी में बैंक सखी के कुछ मानक रखे गए हैं, यदि इन मानक को पूरा करती हैं तो चार हजार के अलावा और रुपया बैंक सखी को मिलेगा। तो पहला मानक है, यदि बैंक सखी नब्बे प्रतिशत सीसीएल ऋण की वापसी बैंक में कराती हैं तो उनको पाँच सौ रुपया और दिया जाएगा। हाँ, इसका मतलब जो समूह का सीसीएल होता है बैंक में, सीसीएल ऋण की वापसी समूह वाले से यदि सीसीएल खाते बैंक में करवाती हैं तो पाँच सौ रुपया बैंक सखी को और दिया जाएगा। दूसरा मानक है, यदि बैंक सखी पचहत्तर लोगों का बीमा करा देती हैं तो उनको पाँच सौ रुपया और दिया जाएगा। बीमा जैसे बारह रुपये तीन सौ तीस, दुर्घटना बीमा और जीवन ज्योति बीमा, ये सब बीमा यदि पचहत्तर लोगों का बीमा करा देंगी तो पाँच सौ रुपया और दिया जाएगा। तीसरा मानक, यदि बैंक सखी सदस्य के बीमा पर क्लेम करवाती हैं तो पाँच सौ रुपया और दिया जाएगा। क्लेम का मतलब ये हुआ दीदी, जैसे जिनका बारह रुपये का बीमा होता है, यदि दुर्घटना हो गई, मर गए तो उनके ऊपर क्लेम होता है। यदि वो क्लेम बैंक पे करवा देती हैं तो पाँच सौ रुपया इनको और मिलेगा। चार नंबर मानक है, एक माह में मुद्रा लोन किसी का करवाती हैं तो पाँच सौ रुपया और दिया जाएगा। इसका मतलब मुद्रा लोन का मतलब जैसे सरकार की योजना है मुद्रा लोन, तो यदि किसी का एक माह के अंदर किसी का करवा देती हैं मुद्रा लोन तो पाँच सौ रुपया और दिया जाएगा। यदि ये सभी कार्य बैंक सखी मानक के आधार पर कर लेती हैं, ये जो चार मानक हमने बताए हैं, यदि बैंक सखी एक माह के अंदर कर लेती हैं तो इनको जो है छः हज़ार रुपया प्रति माह दिया जाएगा। यदि नहीं कर पाती हैं तो बैंक सखी को प्रति माह अपना मानदेय मोटा मोटी में जान लें चार हज़ार रुपया मान कर चलें। तीन हज़ार तो इनको मिल ही रहा है, एक हज़ार इनको टीए दिया जाएगा नई पॉलिसी में। यात्रा भत्ता आने जाने का किराया कुल हो गया चार हज़ार। उसके बाद जो हमने ये मानक बताए हैं, नब्बे प्रतिशत ऋण की वापसी, सीसीएल ऋण की वापसी, पचहत्तर लोगों का बीमा बताया है और बीमा के ऊपर क्लेम करवाती हैं, मुद्रा लोन दिलवाती हैं। यदि ये मानक पूरा करती हैं तो चार हज़ार में दो हज़ार और जुड़ जाएगा, तो कुल छः हज़ार हो जाएगा दीदी। यदि ये इतने सारे काम बैंक सखी कर लेती हैं तो प्रति माह इनको तब छः हज़ार रुपया मिलेगा। ऐसे तो सब कह रहे हैं कि बैंक सखी का मानदेय छः हज़ार हो गया, प्रति माह इनको छः हज़ार मिलेगा। लेकिन जब ये सभी कार्य बैंक सखी कर लेंगी तब इनको छः हज़ार मिलेगा। यदि नहीं कर पाती हैं तो इनका मानदेय प्रति माह चार हज़ार रुपया मानकर चलें। सभी बैंक सखिया एक बात का विशेष ध्यान दें कि यदि बैंक सखियों का मानदेय बढ़ाया गया है तो उनके कार्य एवं दायित्वों को भी बढ़ाया गया है, क्योंकि अब सब कुछ ऑनलाइन हो रहा है, क्योंकि अब कागजी कार्रवाई लगभग लगभग खत्म होने वाली है। यदि दीदी यह जानकारी आप सबको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में और एक नई लेटेस्ट जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।